अस्सलाम वालेकुम वेलकम आप सभी के इस नई वीडियो में। तो आज इस वीडियो में मैं आपके साथ एक और नई रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन लेकर आया हूँ। ये जो नोटिफिकेशन है, ये हेड कांस्टेबल की रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन है। इस वीडियो में मैं आपके साथ डिटेल में डिस्कस करूंगा। वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वीडियो को पूरा एंड तक देख लेना। चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना और टेलीग्राम ग्रुप हमारा ज्वाइन कर देना, लिंक उसकी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं और देख लेते हैं यहाँ पे इस हेड कांस्टेबल रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के बारे में। तो देखिए, ये जो नोटिफिकेशन है ये CISF की तरफ से आई है, हेड कांस्टेबल जनरल ड्यूटी की ये रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन है। इसमें अगर मैं सबसे पहले आपके साथ जो है वो एप्लीकेशन फॉर्म सबमिशन के बारे में बात करूं तो जो आपका फॉर्म लगने की डेट है वो यहाँ पे आपको स्क्रीन पे दिख रही होगी। 30 अक्टूबर से लेके 28 नवंबर तक यहाँ पे आपको अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करना है, यानी कि 30 अक्टूबर को जब लिंक एक्टिवेट हो जाएगी, आफ्टर दैट लगभग एक महीने तक आपकी जो रजिस्ट्रेशन की प्रोसेस यहाँ पे होगी वो चलेगी। तो इसमें दोनों मेल और फीमेल कैंडिडेट दोनों एलिजिबल हैं इंडियन सिटीजन्स की, चाहे आप किसी भी स्टेट किसी भी यूटी से बिलोंग करते हैं तो आप इन पोस्टर्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो पोस्टर्स यहाँ पे टोटल 215 हैं, यानी कि 215 यहाँ पे टोटल पोस्टर्स हैं, जिसमें ये पोस्ट है हेड कांस्टेबल जनरल ड्यूटी की। ठीक, इन पोस्टर्स को मैं डिटेल में डिस्कस तो आपके साथ करूंगा। तो यहाँ पे इसको नोटिफिकेशन को मैं थोड़ा सा ऊपर आपको लेके चल के दिखा देता हूँ। तो जो आपका फॉर्म सबमिट होगा वो आपको ऑनलाइन ही होगा। जैसे आपको पता है कि सारी रिक्रूटमेंट की जो प्रोसेस होती है वो आपके फॉर्म वगैरह ऑनलाइन ही लगते हैं। तो आप लोगों को फॉर्म अपना जो होगा वो ऑनलाइन सबमिट करना पड़ेगा। और रिक्रूटमेंट की जो प्रोसेस अब ऑनलाइन कैसे करना वो भी तो मैं आपको बता ही दूंगा, लेकिन उससे पहले हम कुछ और जो वो अपडेट्स आपको बता देते हैं। जो हमारी रिक्रूटमेंट की प्रोसेस है वो यहाँ पे दो स्टेजेस में रहेंगी। पहले आपका टेस्ट होगा, देन उसके बाद मेडिकल एग्जामिनेशन आपकी होगी, उसके बाद फिर आपका जो वेरिफिकेशन का प्रोसेस है वो यहाँ पे आपका चलेगा। तो इनमें पोस्टर्स की अगर मैं बात करूँ तो पोस्टर्स मैंने आपको पहले बोला लगभग 215 यहाँ पे पोस्टर्स है जो यहाँ पे फिलअप हो जाएंगी। तो अप्लाई करने के लिए आपको जो है वो ऑनलाइन ही अप्लाई करना पड़ेगा CISF की वेबसाइट पर जाके। तो यहाँ पे आपको दिख भी रही होगी C I S F R E C T T dot C I S F dot G O V dot in, यानी कि CISF recruitment की जो वेबसाइट है आपको उस पर जाके अपना फॉर्म सबमिट करना पड़ेगा। उसके बाद इसके अगर मैं पे स्केल की बात करूं तो पे स्केल यहाँ पे आपको मिनिमम 25,000 से लेके 81,000 तक आपको मंथली सैलरी रहने वाली। याद रखिए इन पोस्ट्स के लिए दोनों मेल और फीमेल कैंडिडेट एलिजिबल हैं। नेशनलिटी अगर मैं बात करूं या सिटीजनशिप की अगर मैं बात करूं तो पूरे ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट्स इसमें एलिजिबल हैं। वैकेंसीज की अगर मैं बात करूं तो वैकेंसीज मैंने आपको पहले बोली 215 यहाँ पे आप लोगों की वैकेंसीज हैं जो यहाँ पे इसमें फिलअप हो जाएंगी। इसके साथ आपका मेडिकल जो होगा वो डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज में होगा, वो तो हम ज़्यादा डिस्कस इसमें आप लोगों को करेंगे नहीं। ठीक, तो इसके अलावा ये जो रिक्रूटमेंट की नोटिफिकेशन है ये आपको CISF की वेबसाइट पे भी देखने को मिलेगी और मैं टेलीग्राम में भी इसको फॉरवर्ड कर दूंगा। तो जब आप अपना ऑनलाइन फॉर्म सबमिट करोगे उसमें जो आपकी फ़ी होगी वो यहाँ पे आपको 100 रहने वाली है। UR बोले तो unreserved, open merit, OBC and EWD candidates के लिए जो है वो 1000 रहेगी, सॉरी 100 रहेगी। फीमेल कैंडिडेट्स के लिए जो हो होगी वो यहाँ पे आपको फ़ी रहेगी। SC ST के लिए यहाँ पे आपकी जो है फ़ी वगैरह कुछ भी यहाँ पे आप लोगों की नहीं रहती है।
इसी तरह से यहाँ पे अगर इस नोटिफिकेशन को हम कुछ और भी देखेंगे, सेलेंट फीचर्स भी आपको जब वो देखने को मिलेंगे, या आप खुद भी जब नोटिफिकेशन को डाउनलोड करोगे खुद भी आप इसमें पढ़ सकोगे। तो सबसे इंपॉर्टेंट जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होता है उसको हम डिस्कस करेंगे। तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में आपका यहाँ पे ट्वेल्थ पास होना कंपलसरी है, ट्वेल्थ पास आपका होना चाहिए। किसी भी स्टेट किसी भी यूटी से अगर आप बिलोंग करते हैं तो आप इन पोस्ट्स के लिए एलिजिबल हैं। तो अगर आपका ट्वेल्थ पास है तो आप इन पोस्ट्स के लिए ज़रूर अप्लाई कर देना, आप इन पोस्ट्स के लिए एलिजिबल है। एज लिमिट की अगर मैं बात करूँ तो एज लिमिट में यहाँ पे आपको मिनिमम एटीन ईयर की एज होनी चाहिए और मैक्सिमम ट्वेंटी थ्री यानी कि अट्ठारह से लेकर तेईस साल की अगर आपकी एज है तो आप इन पोस्ट्स के लिए एलिजिबल है। अगर इससे कम या ज़्यादा है तो आपको जो है रिलैक्सेशन कोटा में आप आ जाओगे। रिलैक्सेशन मतलब कि डिफरेंट डिफरेंट जो हमारी कैटेगरीज है उनमें यहाँ पे अपर एज रिलैक्सेशन भी मिलेगी। जैसे एससी और एसटी को यहाँ पे आपका पाँच साल का अपर एज रिलैक्सेशन मिलेगा। उसी तरह से आपका बैकवर्ड क्लासेस का यहाँ पे तीन साल का रिलैक्सेशन मिलेगा। और उसके बाद डिपार्टमेंट डिपार्टमेंटल कैंडिडेट जो होंगे उनको फोर्टी फाइव ईयर्स तक एस सी एस टी के लिए रहेगा और फोर्टी ईयर्स तक जो है वो E W S D E W S general और ओ बी सी के लिए यहाँ पे आप लोगों का रहेगा। ओवरऑल आपका इसमें जो है वो ट्वेल्थ पास होना कंपलसरी है और एज आपको 18 से लेकर 23 साल तक की होनी चाहिए, तब जाके आप इन पोस्ट्स के लिए यहाँ पे एलिजिबल हैं। बाकी इसमें आपका एग्जाम होगा, उसके बाद आपका फिजिकल वगैरह किया जाएगा, देन आफ्टर दैट आपकी वेरिफिकेशन और सिलेक्शन का जो प्रोसेस होगा वो यहाँ पे आपका बता दिया जाए। बाकी इसमें आपको फिजिकल स्टैंडर्ड्स भी आपको देखने को मिलेंगी, हाइट वगैरह क्या कुछ है। मेल कैंडिडेट्स के लिए वन सिक्सटी सेवन रहेगी सेंटीमीटर और फीमेल के लिए वन फिफ्टी थ्री रहेगी। ये तो आप लोगों को ऑलरेडी पता होता है कि भर्ती में क्या कुछ होता है, उसको हम ज़्यादा यहाँ पे आप लोगों के साथ डिस्कस नहीं करेंगे। तो फिलहाल ना वीडियो को यहीं पे खत्म कर रहे हैं। ये थी आपकी सी I S F की रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन जो मैंने आपके साथ डिस्कस की, डिटेल में मैंने आपके साथ डिस्कस की। कोई डाउट कोई कंफ्यूजन है आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। बाकी ऐसे ही अपडेट्स के लिए हमारे साथ जुड़े रहो, यूट्यूब, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, हर जगह आपको अपडेट्स टाइम टू टाइम मिलते रहेंगे।